हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद, स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, अगर आप 10वीं पास हैं या आप 12वीं पास हैं और साथ ही आप टाइपिंग की नॉलेज भी रखते हैं या आप ग्रेजुएट पास है किसी भी स्ट्रीम में, तो दिल्ली सर्विस सिलेक्शन बोर्ड में बहुत सारे अलग-अलग पदों पे 12,000 से ज्यादा पदों पर नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जिसमें बहुत सारी वैरायटी के पद हैं और उनके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी अलग है और सबके लिए उम्र भी है वो अलग-अलग है। अगर हम मैक्सिमम एज की बात करें तो कुछ ऐसे पद हैं जिनमें एलिजिबिलिटी 10वीं पास चाहिए और मैक्सिमम एज आपकी 30 साल चाहिए जनरल कैटेगरी। ऐसे ही बहुत सारे पद ऐसे हैं जिनमें 12वीं पास आपका होना जरूरी है और उम्र आपका 18 से 27 साल 30 साल भी है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं दिल्ली में ही रह के जॉब करने के इच्छुक हैं और एक ऐसी जॉब जो आपका मतलब एक प्रकार से सिविल प्रकार की जॉब है और दिल्ली में ही पूरी सर्विस आपकी हो जाएगी, तो अगर आप इंटरेस्टेड इस जॉब के प्रति तो वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों, अगर आप आरपीएफ कांस्टेबल की तैयारी करने वाले हैं 2024 एग्जाम के लिए, तो हम आपके लिए टेस्ट सीरीज लॉन्च कर रहे हैं जिसमें आपको 29 मॉक टेस्ट मिलेंगे केवल 99 रुपए में। और ये टेस्ट सीरीज दोस्तों अपडेटेड पैटर्न पे रहेगी, लेटेस्ट कंटेंट के साथ। जी हाँ दोस्तों, करंट अफेयर आपको इसमें 2024 का मिलेगा, कोई भी यहाँ पे कॉपी पेस्ट कंटेंट नहीं मिलेगा, आपको लेटेस्ट पैटर्न पे लेटेस्ट सवालों का पिटारा आपको मिलने वाला है केवल 99 रुपए में। 29 मॉक टेस्ट मिलेंगे दोस्तों आपके एग्जाम तक। तो अगर आप में से कोई बच्चा आरपीएफ की तैयारी कर रहा है या करने वाला है और अपनी तैयारी को जांचना चाहता है कि कितना आपका स्कोर होगा नेगेटिव मार्क के साथ, पॉजिटिव मार्क के साथ, किस सब्जेक्ट में कितना स्कोर आप कर रहे हो, तो आप इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हो। इसमें होगा क्या कि आप जैसे टेस्ट सबमिट करेंगे, जब आप फाइनल सबमिट करेंगे तो आपका पूरा का पूरा रिकॉर्ड निकल के आ जाएगा, कितना आपने स्कोर किया है, कितना नेगेटिव कटवाया है। जैसे आप पेपर देते हो वहां पे जो स्कोर आता है सेम वैसा ही स्कोर आपको यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज भी ओवरऑल भी आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों आरपीएफ कांस्टेबल के लिए हम क्लास भी शुरू कर रहे हैं, शाम को 8 बजे आपसे आप जुड़ेंगे। तो अगर आप आरपीएफ के लिए स्पेशल डेडिकेटेड हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। क्लास हमारी शेड्यूल हो चुकी है, शाम को 8 बजे आपसे हम आज लाइव मिलेंगे दोस्तों। ठीक है, तो आइए बात करते हैं DSSB के बारे में। तो देखिए दोस्तों, बहुत सारी वैकेंसी यहाँ पे निकली हुई है। अगर टोटल पोस्टों की बात करें, अगर हम उससे पहले यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे डिटेल से देखना चाहेंगे तो 12,785 पदों का नोटिफिकेशन है वो जारी हो चुका है। अब अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी हुआ है दोस्तों। अगर आप इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो आपकी फीस है वो 100 रुपए रहेगी। इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स, अ, नीचे आपको मिलेंगी। अगर आप चाहो तो कैटेगरी वाइज भी चेकआउट कर सकते हो।
नहीं तो आप यहाँ पे एक ब्रीफ तौर पे भी देख सकते हो। अगर हम बात करें यहाँ पे दोस्तों, जैसे सीनियर पर्सनल असिस्टेंट की बात करें तो 990 पद हैं। 18 जनवरी से ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होंगे और 8 फरवरी इसकी लास्ट डेट है, यानी इसके फॉर्म ऑलरेडी चले हुए हैं। यहाँ पे नोटिस है दोस्तों, ये कंबाइन हुआ है, जो भी DSSB की बहुत सारे पद जो निकले हैं हाल फिलहाल में, उनको कंबाइन करके आपको ये बताया हुआ है, ठीक है। तो इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। ये आप देखिए दोस्तों टीजीटी के, है ना, trained graduate and drawing teacher के 5118 पद हैं, इसके ऑनलाइन फॉर्म 8 फरवरी से स्टार्ट होंगे। इसी प्रकार एमटीएस के पद हैं, 8 फरवरी से ऑनलाइन स्टार्ट होंगे, इनके फॉर्म पाँच सौ सड़सठ वैकेंसियां हैं। अब इनका डिटेल भी हम देखने वाले नोटिफिकेशन। यहां पे आप एक पद देखिए दोस्तों, एलडीसी जूनियर असिस्टेंट, तो 9 जनवरी से इसके ऑनलाइन फॉर्म चले हुए हैं, 7 फरवरी इसकी लास्ट डेट है, यानी अगले एक दो दिन में आपका ये फॉर्म हाथ से निकल जाएगा अगर आपने इसके लिए अप्लाई नहीं किया है। तेईस सौ चौवन पद हैं दोस्तों। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पे असिस्टेंट टीचर के यहाँ पे चौदह सौ पचपन पद हैं। अब जैसे मान लीजिए मैं एमटीएस की बात करूं तो एमटीएस से पहले हम एक बार देख लेते हैं, एमटीएस की बात कर लेते हैं ना। तो ये एमटीएस का पद है दोस्तों, है ना। 8 मार्च तक आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। यहाँ पे अलग-अलग डिपार्टमेंट और एमटीएस के पद हैं दोस्तों। यहाँ पे पूरा ये नोटिफिकेशन दिया हुआ है कि कौन इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएगा, कौन नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपका केवल 10वीं पास होना जरूरी है, ठीक है। Name of department, department of women child development, MTS staff का रहेगा। वैकेंसियां इस डिपार्टमेंट में एक सौ चौरानवे रहेंगी। यहां पे आपका 10वीं पास होना जरूरी है, ठीक है दोस्तों। आपसे कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, किसी प्रकार की कोई डिमांड नहीं हुई है। अगर हम एज क्राइटेरिया की बात करें तो आपका 18 से 27 साल का होना जरूरी है जनरल कैटेगरी से। अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो 3 साल की एक्स्ट्रा छूट मिल जाएगी, एससी एसटी में 5 साल की छूट मिल जाएगी। सैलरी क्राइटेरिया दोस्तों 18,000 से लेकर छप्पन हजार नौ सौ, लेवल 1 ग्रुप सी का ये पद है दोस्तों, ठीक है। तो अच्छी खासी यहाँ पे सैलरी है, अठारह हजार नौ सौ रुपए, तो ये अठारह हजार रुपए तो आपकी बेसिक सैलरी है। बहुत सारे अलाउंस इसमें जुड़ते हैं, बहुत सारे भत्ते इसमें जुड़ते हैं, तो यही सैलरी 27 से अट्ठाईस हजार रुपए हो जाती है शुरुआत में। और आपको मौका मिलता है दिल्ली में ही एक सिविल की जॉब करने का, और डे की जॉब होती है सुबह 9 से लेके 5 बजे तक, जैसे ऑफिस खुलता है वैसे ही आपका ये काम होता है दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा अलग-अलग डिपार्टमेंट के बारे में यहाँ पे बताया, तो सबके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सेम है। यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा दोस्तों, आपका एक रिटन एग्जाम होगा टीयर 1 टीयर 2, और उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद फाइनल यहाँ पे रिजल्ट है वो निकाल दिया जाएगा। तो ये अलग-अलग डिपार्टमेंट के वाइज यहाँ पे वैकेंसियां दिखाई हुई हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे बता दिया गया है, किसी प्रकार की कोई एक्सपीरियंस आपसे नहीं मांगा गया है। इसके अलावा देखो यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यही कॉमन टेस्ट होता है DSSB के। किसी भी पेपर में देखोगे तो प्री एग्जाम लगभग सेम रहता है। 40 क्वेश्चन जीके के, 40 क्वेश्चन रीजनिंग के, 40 अर्थमेटिक के, 40 हिंदी के और 40 आपके इंग्लिश के। यानी आपको 200 क्वेश्चन मिलेंगे, 200 ही नंबरों का पेपर होगा और 2 घंटे का टाइम मिलेगा इस पेपर को सोल्व करने के लिए। जो बच्चे टीयर 1 में क्वालिफाई होंगे उनको फिर अगले प्रोसेस के लिए बुलाया जाएगा। और वो क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग के बारे में बताया हुआ है, सारी चीजें यहाँ पे बताई हुई है, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग भी है यहाँ पे 0.25 की। जो बच्चा यहाँ पे टीयर 1 में अच्छा स्कोर करेगा उनसे फिर प्रेफरेंस भरवाया जाएगा कि आप कौन से डिपार्टमेंट में जाना चाहते हो और आपके स्कोर के आधार पे आपको डिपार्टमेंट अलॉट हो जाता है। वहीं अगर बात करें दोस्तों एलडीसी, इसके ऑनलाइन फॉर्म ऑलरेडी चले हुए हैं, 2354 पद हैं। अब यहाँ पे ग्रेड 4 की वैकेंसी है, 1672 पद है दोस्तों। इसमें आपका 12वीं पास होना जरूरी है और आपका इंग्लिश और हिंदी में टाइपिंग आना चाहिए। नॉर्मल सी टाइपिंग जो हर डिपार्टमेंट मांगी जाती है, अगर आप इंग्लिश में करते हैं तो 35 वर्ड पर मिनट, हिंदी में करते हैं तो 30 वर्ड पर मिनट। उम्र है आपकी जनरल कैटेगरी में 18 से 27 साल, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा स्टेनो आपको आती है तो स्टेनोग्राफर के भी 143 पद है। अब यहाँ पे एलडीसी लोअर डिवीजन क्लर्क के भी 256 पद हैं, 18 से 27 साल। अगर आप जूनियर स्टेनोग्राफर के अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी जो उम्र है यहाँ पे 18 से 30 साल होनी चाहिए, आपको स्टेनो का ज्ञान होना चाहिए। इसी प्रकार दोस्तों जूनियर असिस्टेंट के 40 पद हैं, स्टेनोग्राफर के अलग-अलग डिपार्टमेंट में है दोस्तों, ठीक है। तो ओवरऑल हम यहाँ पे बात करना चाहें तो वो ये है कि DSSB में बहुत सारे पद हाल फिलहाल में निकले हैं। तो अगर आपने अभी तक इन फॉर्मों को अप्लाई नहीं किया है तो बहुत सारे फॉर्मों की तो लास्ट डेट 7, अ, आपकी फरवरी है और बहुत सारे ऐसे पद हैं जो 8 फरवरी से लेके 8 मार्च तक भरे जाने हैं DSSB के अंदर। तो अगर आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई है या एलिजिबल हैं तो अप्लाई जरूर कीजिए। सभी का टीयर 1 कॉमन होगा, जिसमें 40-40 नंबर के 5 सेक्शन पूछे जाएंगे, जिसमें मैथ होगा, रीजनिंग होगी, जीके होगी, हिंदी होगी और इंग्लिश होगी। 200 क्वेश्चन 200 नंबरों का पी-, अ, टीयर 1 होगा। बहुत सारे जैसे एलडीसी वाले पद हैं तो उसमें टीयर 1 के बाद क्या होगा, आपका स्किल टेस्ट होगा, टाइपिंग करवाई जाएगी, उसके बाद आपका प्रेफरेंस भरवाया जाएगा और आपको डिपार्टमेंट अलॉट हो जाएगा। सैलरी क्राइटेरिया भी एलडीसी का अलग होता है। ग्रुप डी जो, अ, ग्रुप सी के पद होते हैं सारे के सारे, एमटीएस भी ग्रुप सी में आ रही है, तो वहां पे आपका केवल 10वीं पास होना जरूरी है और 18 से 27 साल आपकी उम्र होनी चाहिए। किसी प्रकार का कोई डिप्लोमा नहीं चाहिए, किसी प्रकार का कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, सिर्फ 10वीं पास और उम्र का क्राइटेरिया सही होना चाहिए। और टीयर 1 सभी के लिए कॉमन है, तो अगर आप एलिजिबल हैं तो आप इन फॉर्मों को जरूर अप्लाई कीजिए, क्योंकि पूरी की पूरी सर्विस आप दिल्ली में ही बिता देंगे। दिल्ली में ही रह के बहुत बढ़िया डिपार्टमेंट होते हैं, एक क्लर्क के प्रकार की ड्यूटी आपकी रहेगी। तो जो बच्चे ओवरेज के करीब हैं, या ऐसे बच्चे जो सिविल की जॉब में जाना चाहते हैं, या आज के टाइम में बेरोजगारी इतनी बढ़ रही है, कोई ना कोई जॉब आपको मिलनी चाहिए, तो आप इन पोस्टों के लिए जरूर अप्लाई कीजिए और अच्छे से तैयारी कीजिए, सिलेक्शन की राह को आसान बनाइए। अब एमटीएस के पांच सौ सड़सठ पद है दोस्तों। अब इसमें होगा क्या, केवल एक टेस्ट है और उसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन है, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। टेस्ट जो पास करेगा उसको नॉर्मल सा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा के ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा अगर आप पुलिस में जाने के इच्छुक है और पुलिस में जाने का सपना रखते हैं, दिल्ली पुलिस जैसे ही पुलिस, तो आरपीएफ कांस्टेबल के पद आने वाले हैं। उसी के लिए हम क्लासेस आज से शुरू कर देंगे दोस्तों। शाम को आठ बजे हम आपके साथ जुड़ेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। और अगर आप अपनी तैयारी को जांचना चाहते हैं या वीक में चाहते हैं कि दो तीन मॉक टेस्ट में लगा के अपना स्कोर चेक कर लूं, तो आप हमारी टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हो। आरपीएफ कांस्टेबल की स्पेशल टेस्ट सीरीज है, उनतीस मॉक टेस्ट मिलेंगे केवल निन्यानवे रुपए में। ठीक है, एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाके डाउनलोड कीजिए, रजिस्टर कीजिए। जब आप रजिस्टर करके लॉगिन करेंगे तो टेस्ट सीरीज का ऑप्शन आपको सामने दिखेगा, वहां से आप इस टेस्ट सीरीज को बाय now कर सकते हो। ठीक है, और आज आपको पहला मॉक टेस्ट मिल जाएगा। इसके बाद वीक में दो मॉक टेस्ट मिलेंगे, जब भी मिलेंगे हम आपको यूट्यूब पे इन्फॉर्म करेंगे। तो बहुत सारे बच्चे इनको ज्वाइन कर सकते हैं और अपना कंपटीशन चेक कर सकते हैं। इंफॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। धन्यवाद, जय हिंद।